हेलो दोस्तों, laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर एक नई वीडियो के साथ, लेकिन laptop वही पुराने, पीछे जो हमने दो वीडियो डाली थी, एक था i3 12th generation के साथ, एक थी Ryzen 3 7000 series के साथ। देखिए, दोनों वीडियो देखने के बाद अधिकतर लोगों में कंफ्यूजन आती है कि दोनों ऑलमोस्ट सेम प्राइस ब्रांड में आते हैं। एक 40 to 45 की रेंज में आता है, एक 45 से 50,000 की रेंज में। ऑलमोस्ट दोनों का प्राइस बैंड सेम है, कॉन्फ़िगरेशन ऑलमोस्ट सेम है। तो जो परचेज करने वाला है वो ये बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि मैं कौन सा laptop परचेज करूं, i3 पे जाऊं या Ryzen 3 पे जाऊं। तो उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आज हम लेके आए हैं दोनों का comparison. तो दोस्तों शुरू करते हैं दोनों के comparison से। सबसे पहले हम देखते हैं जो आपको वीडियो स्टार्ट होते ही दिखाई दिया गया होगा दोनों में कलर का डिफरेंस। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये है Ryzen 3 7000 series Lenovo IdeaPad Slim 1 और ये है IdeaPad Lenovo का Slim 3। ये i3 12th generation के साथ है, ये Ryzen 3 7000 series के साथ। ये नेचुरल सिल्वर कलर में आता है और ये ब्लू कलर में आता है, जो आपको वीडियो ऑन करते ही दिखाई दिया गया होगा। फिजिकल अपीयरेंस में इस चीज के अलावा कोई भी डिफरेंस नहीं है, सिर्फ कलर के अलावा। अगर आप पोर्ट्स की बात करेंगे, दोनों में सेम पोर्ट्स हैं, डिस्प्ले दोनों की सेम है, कैमरा क्वालिटी दोनों की सेम है, सिर्फ और सिर्फ कलर का डिफरेंस है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इनमें दोनों में कॉमन क्या है। प्रोसेसर इनमें कॉमन नहीं है, जैसा कि डिफरेंस हमने बताई दिया i3 और 7। 8 GB RAM दोनों में सेम है, बस फर्क इतना है कि आप Ryzen 3 में 8 GB ही इंसुलेटेड लगी हुई है जो अपग्रेड नहीं कर सकते। इसके अंदर 8 GB onboard है, लेकिन आप इसमें अपग्रेड कर सकते हैं। रैम दोनों सेम है, सिर्फ इसमें अपग्रेडेशन के ऑप्शन है। i3 में आप अपग्रेड कर सकते हैं रैम को। SSD पे आते हैं, दोनों 512 GB SSD के साथ आते हैं, कोई डिफरेंस नहीं है। अगर हम दोनों के वाईफाई की बात करेंगे, दोनों में सेम है, वाईफाई 6 दोनों में आपको मिलता क्या है। दोनों का अगर हम वेट की बात करेंगे, दोनों 1.52 kg के अप्रॉक्स आपको मिलते हैं। दोनों की बैटरी सेम है, 3 सेल की दोनों की बैटरी है, दोनों का बैकअप सेम आता है। चलिए दोस्तों देखते हैं दोनों में डिफरेंस क्या है। i3 12th generation processor जो आता है वो 6 फिजिकल कोर के साथ आता है और Ryzen 3 जो आता है 4 कोर के साथ है। तो देखिए, हम ये बात करें मल्टीटास्किंग के साथ, तो दोनों ही जो laptop है वो मल्टीटास्किंग के साथ आते हैं। आप दोनों में मल्टीटास्किंग कर सकते हैं, यहाँ पे डिफरेंस नहीं आता। 6 कोर और 4 कोर में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। हाँ, अगर 2 कोर का प्रोसेसर होता है तो वहां पे डिफरेंस जरूर जनरेट होता है। अगर हम L3 cache की बात करेंगे तो Ryzen 3 में 4 MB की आती है और i3 में 10 MB की L3 cache आती है। अगर हम बात करेंगे इनके नैनोमीटर की, तो यहाँ पे Ryzen 3 बाजी मारता है और स्पीड की जो आपका Ryzen 3 की स्पीड बढ़ने का रीजन भी यही होता है। Ryzen 3 6 nanometre processor के साथ आता है और Intel i3 अभी भी 10 नैनोमीटर प्रोसेसर के साथ आ रहा है। क्योंकि मैं आपको नैनोमीटर बता दूं, जितने नैनोमीटर कम होते चले जाते हैं उतनी स्पीड बढ़ती चली जाती है, उतना उसमें स्पेस बढ़ता चला जाता है, उतने कई मिलियंस ट्रांजिस्टर्स एक्स्ट्रा लगने से शुरू हो जाते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे अगर हम स्पीड की बात करेंगे तो Ryzen 3 की स्पीड ज्यादा आती है सेम क्लॉक स्पीड पे। हम बात करते हैं रैम की, दोनों में सेम रैम है 8 GB की, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी में फर्क है। जो Ryzen 3 में रैम है वो है 5500 मेगाहर्ट्ज, यानी 5500 मेगाहर्ट्ज की रैम Ryzen 3 में लगी हुई है और i3 में अभी भी 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम आ रही है। तो यहाँ पे अगर हम रैम का comparison करेंगे तो Ryzen 3 की रैम काफी बेटर है। SSD की बात करते हैं, 512 GB की SSD है, वो दोनों में सेम है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। हम graphics की बात करते हैं तो graphics के केस में जो Ryzen 3 है वो आपको 2 GB dedicated graphics देता है AMD Radeon, और Intel के अंदर डेडिकेटेड graphics नहीं आता, वो शेयर्ड graphics के साथ आता है 3.7 GB। तो अगर हम बात करेंगे देखिए गेम्स की या वीडियो एडिटिंग की, graphics डिजाइनिंग की, तो उसमें हमें graphics की जरूरत होती है। अगर आपको ये काम करना है तो आप Ryzen 3 processor को चूज करिएगा। यहाँ पे हमारा i3 processor है, वहां पे थोड़ा सा ये हल्का पड़ता है graphics के मामले में। चलिए अब हम बात करते हैं परचेज करने के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमने डिफरेंस तो देख लिया इनमें क्या है, लेकिन हम अब सिलेक्ट कैसे करेंगे। अगर आप स्पीड देखेंगे तो दोनों की स्पीड ऑलमोस्ट सेम है in terms of clock speed. Clock speed दोनों की सेम है, लेकिन स्पीड ज्यादा होती है Ryzen 3 की क्योंकि वो 6 नैनोमीटर का प्रोसेसर है। अगर हम बात करेंगे मल्टीटास्किंग की तो दोनों में मल्टीटास्किंग हो सकती है। 4 कोर फिजिकल इसमें भी है, इसमें i3 में 6 कोर है, Ryzen 3 में 4 कोर है। तो अगर आप कहते हैं कि मैं बहुत ही ज्यादा मल्टीटास्किंग करूंगा, मल्टीटास्किंग मेरा बेस है, तो आप i3 12th generation choose करिएगा। लेकिन 4 कोर के प्रोसेसर में भी आपकी मल्टीटास्किंग बहुत अच्छी होती है। तो यहाँ पे मैं यही कहूंगा कि दोनों में कोर्स के अंदर दोनों ऑलमोस्ट सेम है। तो आप स्पीड के लिए, मल्टीटास्किंग के लिए हो गया। अगर हम बात करेंगे रैम की, रैम 3200 मेगाहर्ट्ज और 5500 मेगाहर्ट्ज में बहुत डिफरेंस होता है, इसीलिए इसमें भी Ryzen 3 आप चूज कर सकते हैं। अगर हम बात करेंगे graphics की तो graphics भी आपका 2 GB dedicated है और यहाँ पे आपका डेडिकेटेड है ही नहीं i3 में। तो यहाँ पे भी आप Ryzen 3 choose कर सकते हैं अगर आपको हल्की फुल्की गेमिंग करनी है, ग्राफिक डिजाइनिंग, वीडियो एडिटिंग करनी है। i3 से ज्यादा अच्छी Ryzen 3 में आपकी होगी। सिर्फ और सिर्फ जो डिफरेंस i3 12th generation में Lenovo ने दिया है, Lenovo i3 12th generation की रैम आप अपग्रेड कर सकते हैं।
8 GB से आप उसको 16 GB पे लेके जा सकते हैं। अगर आपने रैम को अपग्रेड करना है तो आप i3 12th generation choose करिए। वीडियो के लास्ट में मैं आपको यही बताना चाहूंगा कि अगर आपने मल्टीटास्किंग करनी है, और मल्टीटास्किंग भी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा मल्टीटास्किंग करनी है, और अगर आपने रैम को अपग्रेड करना है तो आप Intel Core i3 12th generation processor लीजिएगा। अगर आपने स्पीड देखनी है और आपने वीडियो एडिटिंग, graphics या गेमिंग करनी है तो आप Ryzen 3 choose करिएगा, क्योंकि इसमें बहुत स्पीड मिलेगी, रैम की भी स्पीड ज्यादा है, प्रोसेसर की भी स्पीड ज्यादा है। और ये एक बात और बता दूं, ये मार्केट में आपको 5000 रुपये सस्ता भी मिलेगा i3 से। अगर मैं पर्सनली सजेस्ट करूं तो आप IdeaPad Lenovo Slim 1 Ryzen 3 7000 series पे जाइएगा। वैल्यू फॉर मनी भी है, 5000 सस्ता भी है, प्रोसेसर की स्पीड भी ज़्यादा है, रैम की स्पीड भी ज़्यादा है, ग्राफिक कार्ड भी है। और अगर हम रेटिंग की बात करें तो मेरी तरफ से rating Intel Core i3 12th generation को रहती है 4.6 आउट ऑफ 5 और Ryzen 3 को 4.9 आउट ऑफ 5। तो आज हमने दोनों laptop का comparison किया। आशा करता हूं comparison के बाद आपको laptop परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो अभी तक आप कंफ्यूजन में थे कि कौन सा आप परचेज करें, अब आपको काफी हद तक क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी आपके कुछ डाउट्स रह गए हों तो आप कमेंट्स करके हमसे पूछ सकते हैं। यहाँ तक हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, आगे भी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए laptop के साथ, उसकी भी अनबॉक्सिंग के साथ साथ हम फिजिकली ओपन करके भी आपको दिखाएंगे। जय हिंद।